नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। congress में सबसे ज्यादा घमासान इस वक्त congress अध्यक्ष पद को लेकर है कि आखिर इस रेस में कौन जीतेगा और कौन गांधी परिवार के लिए सूटेबल कैंडिडेट होगा जो congress की बागडोर को अपने हाथ में ले सके। इस रेस में अभी तक Ashok Gehlot का नाम था, लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि shashi tharoor, ManishTewari और digvijay singh भी चुनाव मैदान में उतर सकते हैं। बड़ा सवाल, कौन होगा congress का अध्यक्ष? राहुल, सोनिया किसे देंगे अपना आशीर्वाद? इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, जैसे जैसे congress अध्यक्ष पद का चुनाव पास आ रहा है, वैसे वैसे लिस्ट लंबी होती जा रही है। जी तेईस के नेता भी सामने आ रहे हैं, आखिर क्या होगा?
देखिए, होगा वही जो मंजूरे दस जनपथ होगा। Congress party is a private limited company of Gandhi परिवार।
जी।
सोनिया गांधी, Rahul Gandhi, प्रियंका वाड्रा और उनके पति इस कंपनी के मालिक हैं।
जी।
तो जो सबसे बड़ा गुलाम होगा वही इस पद पे जाएगा।
हम्म।
लेकिन इसमें बहुत सारे सवाल, बहुत सारी चीजें अभी जो हो रही है उससे बवाल मचा हुआ है।
जी।
Rahul Gandhi यात्रा छोड़कर दिल्ली आ गए हैं।
हम्म।
एक तरफ यात्रा और दूसरे तरफ बाराती की तैयारी हो रही है। दूल्हा ढूंढा जा रहा है कि किसको घोड़ी पे बिठाया जाए। जो नाम सबसे आगे चल रहा है वो तो कूद के भागना चाहता है, वो बोलता मैं नहीं करूंगी शादी, नहीं बैठना मुझे इस घोड़ी के ऊपर, मैं तो ऑलरेडी कुर्सी पे विराजमान हूं, राजस्थान का मुख्यमंत्री हूं, मुझे अगर अध्यक्ष बनाओगे तो मुझे Chief Minister भी बना करके रखना होगा,
जी। जी।
और अगर Chief Minister से हटाओगे तो मैं कुछ भी नहीं करूंगा।
हम्म।
वो उधर रो रहे हैं किस तरीके से क्या किया जाए, नहीं किया जाए। इधर जी ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, पता नहीं अब कितना जी ट्वेंटी बचा है या जी उन्नीस बचा है, कई सारे लोग तो छोड़ के भाग गए।
जी।
तो उनसे भी कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए। वो विनती कर रहे हैं, अर्जियां दे रहे हैं कि कम से कम ये तो बता दो कौन-कौन वोट देगा।
जी।
पार्टी कह रही कि लिस्ट नहीं देंगे, इलेक्शन होगा, वोटर कौन होगा पता ही नहीं, इलेक्शन लड़ना है तो ब्लाइंड खेलो।
जी।
कैंपेन करने की भी इजाजत नहीं है। और आज तो एक स्टेप आगे चली गई congress पार्टी।
जी।
उन्होंने कहा भाई देखो इलेक्शन इलेक्शन तो अपनी जगह पे है, मीडिया में जिस किसी भी नेता का नाम आएगा कि ये लड़ सकता है, वो लड़ सकता है, उसके खिलाफ कोई बयान नहीं देगा, और अगर बयान दिए तो वो ठीक नहीं होगा।
जी।
वो तमाशा चल रहा है, क्या हो रहा है? ऐसे इलेक्शन होगा? ना वोटर लिस्ट, ना कैंडिडेट, ना कैंपेनिंग, कुछ नहीं, चुनाव होगा। तो ये फर्जीवाड़ा चल रहा है, आप बात को समझिए।
जी।
इलेक्शन पे मैं आऊंगा, लेकिन भाई ये कवायद क्यों की जाती है?
हम्म।
हर पार्टी में जब कोई नई थिंकिंग आती है, नया बदलाव लाने की कोशिश की जाती है, तो किस लिए? पिछड़ने के लिए, फिसड्डी होने के लिए, संगठन को तोड़ने के लिए, कमजोर होने के लिए, या फिर आप इस तरह के बदलाव संगठन में इस मकसद से करते हैं कि पार्टी आगे बढ़े, पार्टी मजबूत हो, पार्टी चुनाव जीत सके और पार्टी वाइब्रेंट और डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन की तरह फंक्शन कर सके।
जी। हम्म।
यही इसलिए तो किया जाता है ये सब। congress पार्टी जो कर रही है, जो कुछ हो रहा है, भाई आप ये समझिए, Rahul Gandhi बेचारे वो क्लब व्लब में जाने वाले आदमी, हॉलिडे वगैरह पे जाने वाले आदमी, कहाँ उनको तमिलनाडु और धूप भी, बारिश भी, ह्यूमिडिटी भी, पसीने पसीने हो जाते हैं बेचारे।
जी।
भाई क्यों करवा रहे हो भारत जोड़ो यात्रा? इसीलिए ना कि पार्टी मजबूत हो, पार्टी खड़ी हो जाए, पार्टी के साथ साथ एक लीडर Rahul Gandhi का एक जो है उसका परचम लहराए, लोगों में एक अच्छा एक मैसेज आए, यही तो, यही तो वजह है, यही कारण है।
हम्म। जी।
अब दिक्कत क्या है? 2024 के लिए समय नहीं है। पॉलिटिकल पार्टीज अगर चुनाव की दृष्टि से अगर देखें तो कितना समय है? भारतीय जनता पार्टी 2024 मई में जो चुनाव होंगे उसके लिए तैयारी शुरू पहले से है, लेकिन ठीक एक साल पहले मतलब 2023 मई से ऑल आउट खेल शुरू करेगी।
जी।
सितंबर खत्म होने वाला है, कितने महीने बाकी हैं?
हम्म।
3 महीना इधर, 4 महीने उधर, 7 महीने में ही congress पार्टी को जो कुछ करना होगा वो कर सकेगी तो कर सकेगी, अदरवाइज 2029।
जी।
और मैं जो कह रहा हूं कि कुछ कर सकेगी, वो इसके लिए कि आप सौ के आंकड़ा के आसपास इमेजिन कर सकें।
जी।
2024 में चुनाव, प्रधानमंत्री की कुर्सी प्रधानमंत्री कार्यालय में कोई वैकेंसी नहीं होने वाला।
जी।
प्रधानमंत्री मोदी तो मोदी ही रहेंगे प्रधानमंत्री, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन congress पार्टी का क्या होगा? तो congress पार्टी की रणनीति उस चीज पर डिपेंड करे कि भाई राज्यों में क्या हो रहा है। सोनिया गांधी मिल रही है गहलोत से, सोनिया गांधी मिल रही Shashi Tharoor से, और हर राज्य से यह भी कह दिया जा रहा है कि भाई अपनी अपनी जगह से तुम Rahul Gandhi का नाम प्रस्तावित कर दो।
जी। जी।
कई सारे राज्यों ने कह दिया भाई Rahul Gandhi ही होंगे।
हम्म।
तो क्या होगा, क्या होगा? गहलोत को लोग मान लेंगे, Shashi Tharoor को मान लेंगे? क्या ये जो तमाम जो शक्तियां गांधी परिवार के पास है वो किसी बाहरी आदमी के पास चला जाएगा? ये कौन सी मूर्खता, कहां क्या ये लोग करना चाह रहे हैं?
जी।
मैं फिर कह रहा हूं, होगा यही कि चुनाव जैसे नजदीक आएगा, नॉमिनेशन होगा, ये लोग कहेंगे भाई चुनाव होगा, और देश भर से Rahul Gandhi का पोस्टर बोरिया बिस्तर लेकर के लोग जो है congress कार्यालय हेडक्वार्टर के पास और बगल में जो सोनिया गांधी का घर है वहां पे धरना प्रदर्शन चालू कर देंगे। हाय तौबा, हाय तौबा, Rahul Gandhi नहीं बना तो मैं आत्महत्या कर दूंगा, तो कोई पेड़ पर चढ़ जाएगा, कोई रिवॉल्वर ले लेगा, कोई कुछ कर लेगा, कोई कुछ कर लेगा। तो ये तमाशा क्रिएट करने की आवश्यकता क्यों है?
जी।
मैं 2019 के बाद से तो बिना माने congress पार्टी तो फंक्शन कर रही है, Rahul Gandhi अध्यक्ष नहीं है, सारे फैसले Rahul Gandhi ले रहे हैं। अब आप ये ये सारे ये प्रॉब्लम्स, इसीलिए बहुत सारे लोग तो कह रहे हैं भाई अध्यक्ष नहीं है, लेकिन अध्यक्ष की जगह पे कोई पुराना अध्यक्ष जो है वो सारे फैसले ले रहा है, पार्टी लोग छोड़ के जा रहे हैं। तो ये संगठन का क्या मतलब जब पार्टी में लोग छोड़ते चले जा रहे हैं?
जी।
आप लोगों को रिक्रूट करते हैं, अभी गुजरात का इलेक्शन सबसे माथे पे है, आप अध्यक्ष किसी को बना दे, वो हार गया, फिर दूसरा प्रॉब्लम चालू हो जाएगा। गुजरात में आपने दो तीन युवाओं को आपने लिया, एक इंडिपेंडेंट एमएलए है मेवानी, उसको भी आपने स्टेज पे बिठा दिया। आप जो सबसे बड़ा लीडर था वो चला गया, जो ओबीसी का लीडर था वो भी चला गया, सब छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। गुलाम नबी आजाद चले गए, लिस्ट बड़ी लंबी है लोगों की जाने की। तो ऐसे में जो congress पार्टी इस फर्जी इलेक्शन के जरिए, नए अध्यक्ष के चुनाव के जरिए जो कुछ तमाशा कर रही है, उसका डायरेक्ट फॉल आउट ये होगा कि Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री चेहरा घोषित करने के लिए ये जो भारत जोड़ो यात्रा निकल रही है वो फ्लॉप हो जाएगी।
डॉक्टर साहब, गहलोत अध्यक्ष बनने के लिए हामी तो भर रहे हैं, लेकिन मन से नहीं चाहते कि वो अध्यक्ष बने, क्योंकि उनकी कुर्सी जाती दिख रही है और वो कहते हैं कि वो कुर्सी नहीं छोड़ेंगे, तो एक पद एक व्यक्ति को दिया जाएगा, ये काफी टाइम से चलता चला आ रहा है।
देखिए, वही बात मैं कह रहा था कि एक तो यात्रा जो है वो फ्लॉप, दूसरी तरफ जिसको आप बनाना चाह रहे हो, क्योंकि आपको किसी और पे भरोसा नहीं है।
हम्म। जी।
भाई गहलोत साहब बुजुर्ग हो गए,
हम्म।
उनके बेटे के समान व्यक्ति उनको चैलेंज कर रहा है। पायलट साहब को आपने कहा था चुनाव जीतने के बाद तुम मुख्यमंत्री बनोगे, आपने बनाया नहीं, तो क्या होगा? बना देने के बाद अब वो छोड़ने को तैयार नहीं, तो राजस्थान में फिर बवाल।
जी।
और राजस्थान में स्थिति ऐसी है कि अगर आज चुनाव हो जाए, congress पार्टी को 10 एमएलए की सीट भी ना पा पाए ये लोग, जिस हिसाब से वहां माहौल बन गया है।
हम्म।
तो ये congress के सामने बहुत ही विकट परिस्थितियां हैं।
जी।
आप जहां सरकार में रहते हो वहां और खराब प्रदर्शन होता है, जहां आप सरकार में नहीं हो बीजेपी से लड़ते हुए नजर नहीं आ रहे। आप बीजेपी से लड़ते हुए नजर नहीं आ रहे, इसलिए ममता बनर्जी, केजरीवाल सब ये congress से अपने आप को बड़ा समझने लग गए, Rahul Gandhi से बड़ा समझने लग गए।
जी।
तो दिक्कत क्या है? जिस बीमारी का इलाज congress पार्टी करना चाह रही है वो इस इलेक्शन की वजह से वो बीमारी और भी सीवियर होता चला जा रहा है।
जी।
आप देखिए वैसे क्या क्या कहते हैं उस डॉक्टर को, भाई दिखाने के लिए गए आप बीमारी कि देखो भाई ये बीमारी है वो बीमारी है, वो ऐसी दवाई दे देता है कि और मरीज जो है सीरियस हालत में हो जाता है।
जी।
डॉक्टर के पास जाने से पहले बातचीत तो कर पाता था और दवाई ऐसी पड़ गई कि मालूम चलता है कि अब सीधे उसको आईसीयू में डालना पड़ रहा है। तो गलत इलाज क्यों होता है?
जी।
क्योंकि वो डॉक्टर जिसने वो जो दवाई दी वो बीमारी को पहचान ही नहीं सका, बीमारी डायग्नोस नहीं कर सका ठीक से, तो इसलिए वो क्या देगा, वो गलत दवाई देगा।
जी।
सोनिया गांधी पुत्र मोह में congress पार्टी की क्या बीमारी है उसको समझ नहीं पा रही।
तो इसलिए गलत दवाई आप दे रहे हैं।
जी।
फिर मैं कह रहा हूं, ये इलेक्शन होने वाला नहीं है कुछ, ये सब दिखावटी है। अगर किसी बाहरी व्यक्ति को बनाया भी गया तो वो ढूंढ के बनाया जाएगा ऐसे व्यक्ति को जो गांधी परिवार का सबसे बड़ा गुलाम होगा।
जी।
वैसे ये बीमारी हर संगठन में होता है, जहां संगठन जो है वो इस तरीके से होता है, कुछ लोगों के हाथ में होता है, तो वहां जो कैलिबर वाले लोग होते हैं उनको पदोन्नति नहीं मिलती।
जी।
ये बीमारी कुछ कुछ जगह पे भारतीय जनता पार्टी में भी है।
हम्म।
आप सवाल नहीं खड़े करते, मीडिया सवाल नहीं खड़े करती, लेकिन आप देखिए मुख्यमंत्रियों का चुनाव में कुछ जगहों पे भारतीय जनता पार्टी ने अच्छा चेहरा दिया तो वहां पार्टी बेहतर कर रही थी, और जहां जहां आपने खराब चेहरे को आगे बढ़ाया पार्टी की स्थिति खराब हो गई। देखिए झारखंड में क्या हुआ,
जी।
आप रघुवर दास की वजह से हार गए, सीधे सीधी बात है। दिल्ली में आपके पास चेहरा नहीं है, तो होता क्या है कि आपको बीमारी डायग्नोस करना पड़ेगा सही तरीके से, डायग्नोसिस ही गड़बड़ है। तो सोनिया गांधी ये जो तमाम चालबाजियां कर रही हैं, उसका दो मकसद है।
जी।
एक, जो उन्होंने सोचा है कि ये congress की इमीडिएट प्रॉब्लम है, वो ये कि उनको लगता है कि गांधी के बाहर कोई बन जाए, गांधी के बाहर का कोई व्यक्ति अगर अध्यक्ष बना और जरा सा भी वो अपनी अकड़ दिखाने की कोशिश की या अध्यक्ष होने के कर्तव्य को इंडिपेंडेंटली अपने हिसाब से congress को चलाने की कोशिश की, तो पार्टी टूट फूट के बिखर जाएगी, पहली बात।
हम्म।
और हर राज्य में विस्फोटक स्थिति पैदा होगी। क्यों? दवाई गलत आपने दे दी, आईसीयू में भी जगह नहीं मिलेगा।
जी।
एक। दूसरा कि आप ये सारा काम इसलिए कर रहे हो क्योंकि Rahul Gandhi को आप प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहती हैं। तो ये जो है दो समस्या सोनिया गांधी के सामने, एक का इलाज आपने गड़बड़ कर दिया और दूसरे का, दूसरे की बीमारी अभी तक आपको समझ में नहीं आई कि Rahul Gandhi ने congress पार्टी के चाल चरित्र और चेहरे को बदल दिया है। He is talking like a Naxal. Rajiv Gandhi, Indira Gandhi, उनके भाषणों को आप देखिए और इनके भाषण को देखिए। क्यों ऐसा हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि Rahul Gandhi is surrounded by Naxalites.
जी।
ये वामपंथियों के द्वारा उनके दिमाग में इतना राजनीति भर दिया गया है कि वो अलग राह पर चले गए हैं।
तो राजनीति में सबसे बड़ी चीज, आप सही बीमारी तब आप उसका आकलन कर सकते हैं, बीमारी को तब पकड़ सकते हैं जब आप जनता के मनोभाव को समझ सकते हैं। देश दुनिया जनता अलग जगह पे जा रही है, आप अलग जगह पे जा रहे हैं। देश की जनता कह रही है कि भाई हिजाब हटाओ, देश की जनता कह रही है जनसंख्या पे कंट्रोल करो, देश की जनता कह रही है कि ये वक्फ पे मामला खत्म करो, मुस्लिम अपीजमेंट खत्म करो, ये 370 के ऊपर देश की जनता खुश है। और आप उन तमाम चीजों में बिल्कुल ही उल्टा पोजीशन ले ले रहे हो, जिससे जनता का जो गुस्सा जो है वो खत्म नहीं होता। तो अनपॉपुलर स्टैंड आप लेंगे तो फिर आप जितना भी बीमारी कीजिए, गहलोत को बनाइए, Shashi Tharoor को बनाइए, digvijay singh को बना दीजिए, प्रियंका वाड्रा को बना दीजिए, प्रियंका वाड्रा के बेटे को बना दीजिए, कुछ भी कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। होना वही है, सब कुछ ढाक के तीन पात होना है। congress अपने इस इलेक्शन से मजबूत होने के बजाय और कमजोर हो जाएगी।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
लोकसभा चुनाव 2024 के लिए विजय का रास्ता क्या होगा, सभी राजनीतिक पार्टियां इसका जवाब तलाशने में अभी से जुट चुकी हैं। बीजेपी की बात करें तो वो नरेंद्र मोदी का नाम और काम लेकर जनता के सामने जाएगी और congress इसका जवाब तलाशने से पहले दूसरे बड़े सवाल का जवाब ढूंढने में लगी है और वो सवाल ये है कि पार्टी का अध्यक्ष कौन होगा, कौन congress पार्टी की कमान को सोनिया गांधी, Rahul Gandhi के हिसाब से संभाल पाएगा। पार्टी के पास चार लोग हैं, लेकिन किसे गांधी परिवार चुनेगा, ये बड़ा सवाल है। फिर किसी और मुद्दे के साथ हाजिर होंगे, बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।